Good morning students. This is the second video of chapter 15 Some Natural Phenomena of Science of class 8th. Previous video में मैंने आपको चार्जेस उनके नेचर के बारे में बताया। तो अब हम इस इस वीडियो में स्टोरी ऑफ लाइटनिंग के बारे में स्टडी करेंगे। It is now possible to explain lightning in terms of the charges produced by rubbing. तो आप पहले पहले वाली वीडियो में चार्जेस के बारे में स्टडी कर चुके हो, इसलिए आपको अब इजीली समझ आएगा कि लाइटनिंग किस तरह से प्रोड्यूस्ड होती है चार्जिंग की वजह से, चार्जेस के रबिंग होने की वजह से। पहली वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि लाइटनिंग भी क्या है, स्पार्किंग ही है। जिस तरह से अगर दो वायर्स को आप जोड़ते हो आपस में तो वहाँ स्पार्किंग होती है, या फिर आप कभी सॉकेट में स्विच लगाते हो वहाँ पे आपको साइड पे स्पार्किंग दिखाई देती है कई बार। तो ये लाइटनिंग भी क्या है, एक तरह की स्पार्किंग ही होती है, बट ये होती बहुत बड़े स्केल पर है। It is an electric spark on huge scale. ये बड़े बड़े अमाउंट पर होती है। और ये होती क्यों है? It is cause due to the accumulation of charges on clouds. क्यों होते हैं? क्योंकि बहुत सारे चार्जेस, जिस दिन थंडरस्टॉर्म होता है उस स्टॉर्मी नाइट की वजह से वहाँ पर जो क्लाउड्स होते हैं उनमें बहुत सारे चार्जेस इकट्ठे हो जाते हैं, जिसकी वजह से लाइटनिंग होती है। देखो स्काई में इस तरह से क्लाउड्स होते हैं और क्लाउड्स में क्या होता है, वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं। बड़े ड्रॉपलेट्स भी होते हैं और स्मॉल वाटर ड्रॉपलेट्स भी होते हैं। तो जो क्लाउड है वो क्या मिक्सचर होता है इनका, बड़े ड्रॉपलेट्स का और स्मॉल ड्रॉपलेट्स का। अब होता क्या है, जो क्लाउड के अंदर स्मॉल ड्रॉपलेट्स होते हैं वो ऊपर होते हैं और उनके उनके ऊपर कौन सा चार्ज होता है, इस तरह से पॉजिटिव चार्ज होता है। लाइटनिंग किसकी वजह से होती है, चार्जेस की वजह से होती है और क्लाउड में बहुत सारे चार्जेस होते हैं। अब चार्जेस वो चार्जेस दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। वो चार्जेस किस तरह से होते हैं, जो स्मॉल वाटर ड्रॉपलेट्स हैं उनके ऊपर क्या होते हैं, पॉजिटिव चार्ज होते हैं और नीचे की साइड क्लाउड के नीचे वाले एज पे बड़े वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं जहाँ पर कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। तो इस तरह से जो चार्ज हैं वो सेपरेट हो जाते हैं। ऊपर वाली साइड कौन से होते हैं, पॉजिटिव चार्ज, और नीचे वाली साइड क्या होते हैं, नेगेटिव चार्ज। स्काई में बहुत सारे क्लाउड्स होते हैं, तो सभी क्लाउड्स पे इस तरह से ऊपर की साइड क्या पॉजिटिव चार्ज होते हैं और नीचे की तरफ क्या होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं। तब ये, जब ये क्लाउड्स आपस में टकराते हैं, ये जो क्लाउड्स आपस में टकराते हैं, तब क्या होता है, इन बहुत सारे चार्ज के मैग्नीट्यूड की वजह से, बहुत ज़्यादा एकमुलेशन की वजह से चार्जेस के, या जब ये दो चार्जेस जिस तरह से दो वायर्स आपस में टकराती हैं स्पार्क प्रोड्यूस करती हैं, उसी तरह से अब ये दो क्लाउड्स हैं उन पर सेम चार्ज है, इस तरह से यहाँ पे पॉजिटिव है नीचे नेगेटिव है। तब ये जब क्लाउड आपस में टकराते हैं तो यहाँ पर क्या, जो बीच में इनके स्मॉल एयर गैप होता है, वहाँ पर ये लोग क्या लाइटनिंग प्रोड्यूस करते हैं। एयर गैप में स्पार्क हमें होता हुआ दिखाई देता है, जो किस फॉर्म में होता है? हीट, लाइट और साउंड की फॉर्म में हमें दिखाई देता है। स्ट्रीक ऑफ लाइट्स हमें यहाँ पे दिखाई देती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? लाइटनिंग बोलते हैं। तो जब ये, जब बहुत ज़्यादा चार्ज इकट्ठा हो जाता है, कमुलेट हो जाता है क्लाउड्स के अंदर, तो वो जब क्लाउड्स आपस में टकराते हैं तो वो क्या प्रोड्यूस करते हैं? स्पार्क प्रोड्यूस करते हैं। और ये जो स्पार्क है, कहते हैं कि जो बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं या बड़े जो भी ट्रीज़ होते हैं उनके ऊपर फ्लो कर जाते हैं, मीन्स उनकी तरफ, उनके ऊपर गिर जाते हैं। जैसे ये फिगर में दिखाया दे रहा है आपको कि जब ये दो क्लाउड्स आपस में टकराए तो टकराने के बाद क्या है, वहाँ पर क्या हो गया कि स्पार्क प्रोड्यूस हो गई। अब ये स्पार्क नीचे किस तरह से मूव कर जाती है, बिल्डिंग्स के ऊपर किस तरह से गिर जाती है, ट्रीज़ के ऊपर किस तरह से गिर जाती है। तो जो बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं, जो ट्रीज़ होते हैं, इस तरह से जो बड़ी बिल्डिंग्स या ट्रीज़ होती हैं, तो जब इस तरह से दो क्लाउड्स टकराते हैं आपस में तो वो क्या स्पार्क प्रोड्यूस करते हैं। अब ये स्पार्क किसी बिल्डिंग या ट्री पे गिरते हैं, कौन से प्रोसेस के थ्रू? इंडक्शन के प्रोसेस के थ्रू। कौन से प्रोसेस के थ्रू? इंडक्शन। इंडक्शन का मतलब क्या है कि सपोज करो यहाँ पर एक क्या है हमारे पास चार्ज बॉडी पड़ी है, उसके इस एंड पे नेगेटिव चार्ज है और इसके पास पॉजिटिव चार्ज है। तो ये बॉडी क्या है? चार्ज्ड बॉडी है। अगर इसके पास कोई अनचार्ज्ड बॉडी है, अनचार्ज्ड बॉडी है, तो ये वाली जो बॉडी है चार्ज बॉडी, इसके ऊपर भी क्या चार्ज इंड्यूस कर देगी, इम्पोज कर देगी, इसके अंदर भी चार्ज डेवलप कर देती है। और वो चार्ज हमेशा ऑपोजिट चार्ज डेवलप होगा। अगर यहाँ पे इस एंड पे पॉजिटिव है तो यहाँ पे कौन सा चार्ज डेवलप होगा? नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा। हालाँकि उसका मैग्नीट्यूड इसके कंपैरिजन में कम होगा, बट फिर भी उस पर क्या चार्ज डेवलप हो जाएगा। तो it means यहाँ से चार्ज क्या फ्लो कर गया टू this uncharged body, और उसके ऊपर उसने क्या कर दिया, चार्ज इंड्यूस कर दिया, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे फिर क्या कर देगा, जो चार्ज है वो फ्लो कर जाएगा। तो इसी तरह से होता है बड़ी बिल्डिंग्स पे क्या होता है कि ये ये क्लाउड्स हैं, क्लाउड्स के नीचे वाले एंड पे क्या नेगेटिव चार्ज होता है, तो ये बिल्डिंग्स के ऊपर क्या कर देते हैं या बड़े ट्रीज होते हैं उनके ऊपर क्या कर देते हैं, इस तरह से पॉजिटिव चार्ज अकमुलेट कर देते हैं, इंड्यूस कर देते हैं इंडक्शन के प्रोसेस के थ्रू। तो अगर वहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, यहाँ पे नेगेटिव, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चार्ज इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से ये जो स्पार्क है वो इस तरह से अर्थ की तरफ फ्लो कर जाता है, बिल्डिंग्स की तरफ फ्लो कर जाता है। और इस फ्लो को हम क्या बोलते हैं, लाइटनिंग बोलते हैं। Flow of charge from cloud to the earth is called the lightning. जैसे इस फिगर में दिखाया गया, देखो यहाँ पर जब आपस में टकराए क्लाउड्स, वहाँ पे स्पार्क प्रोड्यूस हुआ। यहाँ पे क्लाउड में चार्ज बहुत ज़्यादा हो गया था, इस चार्ज ने क्या किया, नीचे जो टॉल ट्रीज थे उनके ऊपर क्या पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस कर दिया इंडक्शन के प्रोसेस के थ्रू, जिसकी वजह से यहाँ से सारा जो चार्ज है वो डिस्चार्ज हो गया, वो फ्लो कर गया इस तरफ ट्रीज के ऊपर, और इसको हम क्या बोलते हैं, लाइटनिंग बोलते हैं।
तो ये जो प्रोसेस है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज का can occur between two or more clouds और between clouds and the earth. Today we need not to get frightened by lightning like our ancestor did. Now we understand the basic phenomena. तो हमें अब बेसिक Phenomena पता चल गया कि लाइटनिंग होती कैसे है, तो अब अब उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। Scientist are trying hard to improve this understanding. However lightning strike could destroy life and property. लेकिन अगर कहीं पर लाइटनिंग गिरती है, बिजली अगर गिरती है, तो बहुत ज़्यादा लाइफ को, लाइफ भी डिस्ट्रॉय हो सकती है और प्रॉपर्टी को भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसलिए हमें necessary, it is therefore necessary to take measures to protect ourselves. तो अपने आप को बचाने के लिए कुछ मेजरमेंट्स हैं, कुछ प्रिकॉशंस हैं जो वो लेनी चाहिए। जैसे फर्स्ट है lightning safety. During lightning and thunderstorm no open place is safe. जब भी लाइटनिंग हो या थंडरस्टॉर्म हो, कोई भी ओपन प्लेस सेफ नहीं होती है। Hearing thunder is an alert to rush to a safer place. जब आपको थंडर की आवाज़ सुनाई दे तो आपको मतलब वो एक तरह से आपको इंडिकेटर है कि आप किसी सेफर प्लेस के लिए चले जाओ। After hearing the last thunder, जब बिल्कुल शांत हो जाए लाइटनिंग थंडर, आपको बस लगे कि हाँ अब लास्ट थंडर आप सुनो, उसके बाद आपको आवाज़ ना आए थंडर की, तब तक वेट करो बाहर निकलने की किसी सेफ प्लेस से। अदरवाइज़ उस सेफ प्लेस पे वहीं खड़े रहो जब तक आपको थंडरिंग और लाइटनिंग दिखाई दे रही है, सुनाई दे रही है, थंडरिंग और लाइटनिंग दिखाई दे रही है। Finding a safe place. A house or building is a safe place. If you are travelling by car or by bus, you are safe inside with windows and doors of the vehicle shut. House और बिल्डिंग सबसे ज़्यादा सेफ प्लेस है, लेकिन अगर आप ट्रैवल कर रहे हो कार या बस में तब भी आप सेफ हो उसके अंदर, लेकिन विंडो और जो डोर्स हैं व्हीकल के वो बंद होने चाहिए। Dos and don'ts do during a thunderstorm, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आउटसाइड, अगर आप आउटसाइड में हो, open vehicles like motor bikes, tractors, construction machinery, open cars are not safe. तो जो भी ओपन व्हीकल्स हो गए, कोई भी मशीनरी होगी, ये सब क्या सेफ जगह नहीं होती हैं। Open fields, tall trees, shelters in parks, elevated places do not protect us from lightning strokes. Open fields होती हैं जहाँ पे बड़े ट्रीज हो गए या शेल्टर्स इन पार्क्स हैं जो एलिवेटेड प्लेसेस ऊँची जगहें हैं, वो वहाँ पर लाइटनिंग के चांसेस गिरने के ज़्यादा होते हैं, तो वो सेफ प्लेसेस नहीं हैं। Carrying an umbrella is not at all good idea during thunderstorm. Thunderstorm के टाइम भी अम्ब्रेला नहीं लेना चाहिए because, uh, अगर वहाँ पर रेन हो रही है साथ में तो वाटर के गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। अगर लाइटनिंग गिरी तो वहाँ से करंट आपको पानी के थ्रू क्या है वहाँ पे से आपको करंट लग सकता है। सेकेंडली उसकी जो मेटल की रोड होती है जिससे आपने उसे होल्ड किया होता है तो उससे भी करंट क्या पास कर सकता है, because metal is also a good conductor of electricity. If in a forest take shelter under shorter trees. अगर आप फॉरेस्ट में हो तो हमेशा छोटे ट्रीज़ के अंडर शेल्टर लो, कभी भी बड़े ट्रीज़ के ऊपर नहीं लेना चाहिए because वो हाइट पे होते हैं तो उनके ऊपर बिजली गिरने के चांसेस क्या हैं ज़्यादा होते हैं।
If no shelter is available and you are in open field, stay far away from all trees. अगर आपको अवेल शेल्टर नहीं मिल रहा और आप ओपन फील्ड में, तो सभी पेड़ों से दूर रहें, पोल से दूर रहें और मेटल ऑब्जेक्ट से भी दूर रहे, बिकॉज मेटल के गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, अगर उन उनके अंदर से बिजली पास होगी, लाइटनिंग पास हो गई, तो अगर आपने उसे टच कर दिया तो आपको भी शॉक लग सकता है। Do not lie on the ground, ground पे सीधे लेटना नहीं चाहिए। Instead squat low on the ground, इस तरह से बैठ जाना चाहिए। Place your hands on your knees with your head between the hands, जिस तरह से इस फिगर में दिखाई दे रहा है इस तरह से बैठ जाना चाहिए। This position will make you the smallest target to be struck. तो इसकी वजह से क्या होगा, आपका जो, आपकी जो मतलब साइज़ है वो छोटा हो जाएगा और आप जो बिजली के स्ट्रक करने के चांसेस क्या हैं कम हो जाएंगे। अगर आप घर के अंदर हो तो क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए? आप lightning can strike telephone cords, electric wires and metal pipes. Do you remember lightning is an electric discharge? क्योंकि लाइटनिंग क्या है, इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज है, means flow of electric charge है। फ्लो की वजह से ही मतलब लाइटनिंग प्रोड्यूस होती है, चार्जेस के फ्लो की वजह से। तो अगर आपने टेलीफोन कॉर्ड्स, अगर क्योंकि जो लाइटनिंग है वो टेलीफोन कॉर्ड्स, कोई भी इलेक्ट्रिक वायर है या मेटल की पाइप है उसके अंदर स्ट्राइक कर सकती है, तो कभी भी उन्हें टच नहीं करना चाहिए। It is safer to use mobile phones and cordless phones. However, it is not wise to call up a person who is receiving your phone through a wired phone. अगर आपके पास कॉर्डलेस फ़ोन है या मोबाइल फ़ोन्स हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन हमेशा ये एडवाइस दी जाती है कि कोई भी पर्सन अगर, अ, वायर्ड फ़ोन से कॉल कर रहा है तो उसका फ़ोन आपको उठाना नहीं चाहिए, बिकॉज वहाँ पे क्या आपको अगर लाइटनिंग स्ट्राइक करती है तो आपको करंट लगने के चांसेस हैं। बाथिंग भी अवॉइड करनी चाहिए during thunderstorm to avoid contact with running water, because taps में से रनिंग वाटर आ रहा है, अगर बिजली बिल्डिंग पे गिरती है तो डेफिनेटली वाटर को भी कंडक्ट करेगी इलेक्ट्रिसिटी, जिसकी वजह से आपको भी शॉक लग सकता है। Electrical appliances like computers, TV etcetera should be unplugged. अगर कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हैं जैसे कि टीवी हो गए, कंप्यूटर्स हो गए, उनके प्लग्स को अनप्लग कर देना चाहिए। Electrical lights can remain on, they do not cause any harm. तो आप इलेक्ट्रिकल लाइट्स को ऑन रख सकते हो, वो आपको हार्म नहीं करेंगे, बट आपने जो प्लग्स हैं अप्लायंसेस के वो निकाल देने हैं जब भी थंडरस्टॉर्म या लाइटनिंग हो। Next is the lightning conductor. Lightning conductor क्या होता है? Lightning conductor is a device use to protect building from the effect of lightning. तो लाइटनिंग कंडक्टर वो डिवाइस है जो हमारी बिल्डिंग्स को जो लाइटनिंग के इफेक्ट, बिजली के इफेक्ट से बचाता है। देखो इस तरह से लाइटनिंग कंडक्टर लगाया जाता है। ये जो टॉल बिल्डिंग्स हैं उन्हें बिजली से बचाने के लिए, जब बिजली गिरती है उसके स्पार्क से बचाने के लिए, उसके लाइटनिंग से बचाने के लिए हम क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइटनिंग कंडक्टर्स यूज़ किए जाते हैं। लाइटनिंग कंडक्टर होते क्या हैं? A metallic rod taller than the building is installed in the walls of the building during its construction. तो एक मेटेलिक रॉड जो बिल्डिंग से उसकी हाइट ज़्यादा हो वो इंस्टॉल की जाती है जब बिल्डिंग की कोई भी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन होती है उसके साथ ही वहाँ पे ये इंस्टॉल कर दी जाती है। One end of the rod is kept out in the air. देखो इस तरह से एक एंड क्या है उस रोड का, इस तरह से ऊपर एयर में छोड़ दिया जाता है। And one end is Buried deep in the ground और दूसरा एंड क्या है, उसको इस तरह से डीप ग्राउंड में दबा दिया जाता है, जिसके ऊपर क्या है, इस तरह से कॉपर प्लेट लगाई गई है। ये देखिए, ये एक मेटल की रॉड यहाँ पे बिल्डिंग में लगाई जाती है। उसका जो अपर वाला एंड है वो ऊपर को बाहर दिखाई देता है, बिल्डिंग से ऊपर होता है वो, उसको थोड़ा सा एयर में छोड़ दिया जाता है। एंड नीचे वाला एंड क्या है, अंदर ग्राउंड के अंदर दबा दिया जाता है, जिस, जिसके ऊपर क्या लगी हुई है, ये कॉपर प्लेट लगी हुई है। The rod rod provide easy route to the for the transfer of electric charge to the ground. अगर बिजली गिरेगी तो यहाँ पे ये मेटल की रोड है तो इसके ऊपर गिरेगी, because metal is a good conductor of electricity. तो यहाँ से जो चार्ज है वो पास होता सीधा कहाँ चला जाएगा, ग्राउंड में चला जाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो बिल्डिंग है उसको कोई डैमेज नहीं होगा। The metal columns used during the construction, electric wires and water pipes in the building also protect us to an extent, but do not touch them during a thunderstorm. तो ये जो मेटल के कॉलम्स बने होते हैं जो कंस्ट्रक्शन के टाइम आपके लगे होते हैं, या फिर इलेक्ट्रिक वायर्स हैं, जो वाटर पाइप्स आपके घर से जा रही हैं, अगर बिजली गिरती है तो उन पे गिरेगी और वो सीधा क्या है आपकी बिल्डिंग को बचा लेंगे, मतलब बिल्डिंग को कोई डैमेज नहीं होगा। लेकिन आपने क्या करना है, उनको टच नहीं करना। अगर आप उन्हें टच कर देते हो, वो जो वाटर की पाइप्स जा रही हैं, इलेक्ट्रिक वायर्स जा रही हैं, तो आपको भी शॉक लग सकता है। तो लाइटनिंग कंडक्टर जो है उसकी हेल्प से हम अपनी बिल्डिंग को डैमेज होने से बचा सकते हैं लाइटनिंग के इफेक्ट से, बिकॉज वो सारा का सारा जो चार्ज है वो कहाँ चला जाएगा, ग्राउंड में चला जाएगा, और उसकी वजह से ना तो हमारी बिल्डिंग को कोई इफेक्ट होगा, ना ही अर्थ को कोई इफेक्ट होगा। नेक्स्ट अर्थक्वेक है, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी।